इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Naturebasics joint support tablet उपास्थि और हड्डियों का स्वास्थ्य भलाई के लिए आवश्यक कारक हैं। नेचरबेसिक्स संयुक्त समर्थन नेचरबेसिक्स का अंतिम उत्पाद है और यह उन लोगों के लिए डिज़ाइन किया गया है जो यथासंभव सबसे व्यापक समर्थन चाहते हैं। ये ग्लूकोसामाइन, कोलेजन, हल्दी और चोंड्रोइटिन गोलियों को मिलाता है। नेचरबेसिक्स संयुक्त समर्थन में एक व्यापक संयोजन दृष्टिकोण शामिल है और संयुक्त समर्थन आपको कोलेजन, ग्लूकोसामाइन और चोंड्रोइटिन के साथ तीन गुना समर्थन देता है। विटामिन सी सामान्य हड्डी और उपास्थि के निर्माण में योगदान देता है और कोलेजन के निर्माण का समर्थन करता है। ग्लूकोसामाइन और चोंड्रोइटिन प्रकृति मूल कोलेजन टैबलेट अवशोषण में सुधार के लिए उच्च ग्रेड कोलेजन हाइड्रोलाइज प्रदान करते हैं। तांबा सामान्य संयोजी ऊतक को बनाए रखने में मदद करता है और इसलिए उपास्थि के लिए फायदेमंद हो सकता है। विटामिन डी, जिंक और मैंगनीज हड्डियों को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, सिसस क्वाड्रैंगुलरिस स्वस्थ जोड़ों का समर्थन करता है और सूजन और जोड़ों के दर्द को कम करता है। सिसस प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है, श्वसन स्थितियों में सुधार करता है, दर्द और दर्द को शांत करता है और हड्डियों के स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। दो, बोस्वेलिया सेराटा में सूजनरोधी, गठियारोधी और एनाल्जेसिक गुण होते हैं। सूजन को नियंत्रित करने में मदद करके इसका उपयोग ऑस्टियोआर्थराइटिस, रूमेटॉइड गठिया, बर्साइटिस और टेंडोनाइटिस के लिए किया जाता है। तीन, थंडर गॉड वाइन रूमेटॉइड गठिया, एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस, दर्द और अन्य सूजन संबंधी स्थितियों जैसे ऑटोइम्यून स्थितियों में काफी सुधार करता है। ये बेहतर जोड़ों के स्वास्थ्य के लिए वजन घटाने को प्रेरित करता है। चार, बिल्ली के पंजे का अर्क रक्तचाप को कम करता है, संक्रमण से लड़ता है, गठिया का प्रबंधन करता है और प्रतिरक्षा को बढ़ाता है। ये सूजन संबंधी बीमारियों रूमेटॉइड गठिया यानी कि आर ए और ऑस्टियोआर्थराइटिस यानी कि ओ ए की कंडीशनिंग में महत्वपूर्ण है। पाँच, अदरक कई रासायनिक पदार्थों की गतिविधि को कम करता है जो जोड़ों की सूजन का कारण बनते हैं। छह, इसकी उच्च सुरक्षा प्रोफाइल है और दर्द और विकलांगता को कम करने में इसका मामूली लाभकारी प्रभाव हो सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।